मित्रों, आज माननीय उच्च न्यायालय ने श्री केजरीवाल के संदर्भ में जो निर्णय दिया है, उससे तथ्यों के कठोर धरातल पर आम आदमी पार्टी का अहंकार चकनाचूर हो गया है। स्वघोषित कट्टर ईमानदार का किरदार धारदार तथ्यों के साथ पूरी तरह तार तार हो गया है। यह सामान्य बात नहीं है। देखिए, जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं, यह बात हम ऐसे नहीं कह रहे हैं, उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही, यानी अपनी हिरासत को ही चुनौती दी थी। अहंकार यह था कि मुझे छूट नहीं चाहिए, मुझे दूसरे को गलत साबित करना, इसलिए मैंने कहा कि वह अहंकार चूर चूर हो गया है। क्योंकि माननीय न्यायालय ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदु स्पष्ट कहा है, court clarifies that the petition is for deciding the arrest is illegal. क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि अरेस्ट ही इलीगल है, यानी वो जमानत मांग ही नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे। दूसरा विषय बहुत स्पष्ट मैं आपके सामने उद्धृत करना चाहता हूं। Material collected by the ED reveals that the Kejriwal conspired was involved in formulation of excise policy. बार बार हम लोग कहते थे साक्ष्य जांच एजेंसियों ने दिए हैं और वो न्यायालय के समकक्ष हैं, ना हमारे पास हैं ना किसी अन्य के पास पास हैं, इसलिए उस पर बयानबाजी निरर्थक है। स्पष्ट रूप से कोर्ट कह रहा है कि जो साक्ष्य दिए गए उससे प्रतीत होता है कि वह नीति बनाने में बाकायदा कंस्पायर्ड द एक्साइज पॉलिसी, और फिर लिखा हुआ है was involved in the formulation of the excise policy and used the proceed of crime, यानी वो नीति निर्धारण में मुख्य कर्ता धर्ता थे और उससे प्राप्त चीज को अवांछित आपराधिक चीजों में प्रयोग किया गया। He is also allegedly involved in the personal capacity in the formulation of the policy and demanding the kickbacks and secondly in the capacity of national convener. यानी प्रथम दृष्टया वो नीति को बनाने में मुख्य सूत्रधार थे और फिर उसके बदले में धन प्राप्त करने में अपनी दूसरी भूमिका यानी आम आदमी पार्टी के संयोजक के रूप में कर्ता धर्ता थे। उसके उपरांत माननीय न्यायालय ने एक और गंभीर ऑब्जर्वेशन दिया है। Court says doubting grant of the pardon of the approver amounts to casting aspersion on judicial process. अर्थात किसी को जमानत दी गई या नहीं, इस पर टिप्पणी करना सीधे सीधे न्यायपालिका के ऊपर टिप्पणी करने के समान है। भाई अगर आप देखें तो इसी आधार के ऊपर अभी संजय सिंह जी को तो बेल मिली है। आप इस ढंग से राजनीतिक आधार के ऊपर कोर्ट के निर्णयों की के ऊपर समीक्षा, आक्षेप और कटाक्ष नहीं कर सकते। इसके आगे और स्पष्ट रूप से कहा गया है, who gives ticket for contesting election and who purchases electoral bond is not the concern of the court. यह बहुत महत्वपूर्ण प्रेक्षण है। Is a very significant observation by the high court कि किसको टिकट दिया गया, किसने इलेक्टोरल बॉन्ड लिया, इस विषय का कोर्ट की प्रोसीडिंग से कोई लेना देना नहीं है। अर्थात जो एक कानूनी विषय को वह राजनैतिक विषय बताने का प्रयास कर रहे थे, that was cleverly when he was trying to put a cover of technicality on their hidden motive of politicality, which has been totally discarded by the court. अब देखिए एक और बिंदु पे कहा है, the investigating agency under the criminal jurisprudence can't be directed to conduct the investigation as per convenience of the person. जो वो बार-बार कहते थे कि ईडी हमें यह बताए कि इस तरीके से मुझे जवाब देना या उस तरीके से मुझे इस कैपेसिटी में बुलाया जा रहा है, इस कैपेसिटी में, बहुत स्पष्ट कहा है कि आरोपी को यह अधिकार नहीं है किसी व्यक्ति को कि वो ये तय करे कि किन नियमों, किन प्रावधानों या किस प्रक्रिया के तहत अथवा किस रूप में जांच एजेंसी उससे जांच करना चाह रही है। अगला बिंदु और गंभीर है, the court won't lay down different categories of law, one for common citizens and other granting special privilege to chief minister. Aam Aadmi Party, मैं पुनः अंडरलाइन करके कहता हूं, आम आदमी पार्टी के तथाकथित आम आदमी मुख्यमंत्री के बारे में स्पष्ट रूप से माननीय न्यायालय कह रहा है कि सामान्य यानी आम आदमी के लिए एक नियम और आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री के लिए दूसरा नियम, यानी नाम तो आम, दीवाने आम, और चाहते हैं कि डील किया जाए दीवाने खास की तरह, तो ये खासो खुसूस खासियत पूरी तरीके से खारिज कर दी गई कोर्ट के द्वारा। पुनः मैं कहना चाहता हूं, यह सबसे महत्वपूर्ण बात है। ये वही थे जो नाना प्रकार की चीजें कहते थे, मैं बंगला नहीं लूंगा, मैं गाड़ी नहीं लूंगा, मैं टोपी पहनूंगा, मैं सिक्योरिटी नहीं लूंगा, वगैरह वगैरह। जबकि मैं सारी बातें कर रहा हूं, ये सारी चीजें आवश्यकता होती हैं, सुरक्षा की आवश्यकता होती है, परंतु ये जो आम आदमी का चोला था वो पूरी तरीके से धराशायी हो गया, क्योंकि वो खुद एक खास ट्रीटमेंट चाह रहे थे। इसके उपरांत कोर्ट कहता है, court on necessity of arrest, जो उन्होंने कहा कि क्यों उनको हिरासत में लेना चाहिए। ED was in process of enough material which has led to arrest of Kejriwal, non-joining of investigation by Kejriwal, delay caused by him was also impacted those in the judicial custody. अर्थात उनका बार-बार ईडी के सम्मन को दरकिनार करना, जवाब देने से मना करना, यह गलत था और पर्याप्त मटेरियल उपलब्ध था उनसे पूछताछ और जांच करने के लिए। दूसरा, एक गंभीर बात कही गई जो बार-बार न्यायिक प्रक्रिया को राजनीतिक रंग देने का प्रयास और उसके ऊपर राजनीतिक आक्षेप करने का प्रयास है, उस पर कोर्ट ने साफ कहा है, जजेस are bound by the law not by the politics. आप उसमें राजनीति करना चाहते हैं, चूंकि आप लगातार नौ नौ सम्मन डिले कर रहे थे, चूंकि आपको पता था कि लोकसभा का चुनाव आने वाला अनायास नहीं आने वाला था। इसका अर्थ यह हो गया कि आप न्यायिक प्रक्रिया को राजनीतिक दहलीज तक ले जाने का कार्य आप कर रहे थे। कोर्ट ने स्पष्ट कहा है किसी भी प्रकार की राजनीतिक गतिविधि से न्यायिक प्रक्रिया प्रभावित होने वाली नहीं है, अर्थात टाइमिंग वाली बात ध्वस्त हो गई। देन उसके आगे और उससे गंभीर बात कही है, political considerations can't be brought before court of law. जो इस प्रकार की बात कहना कि चुनाव आ रहा है, वैसे तो ये लोग इस बात के बड़े आदतन शरारती हैं। याद करिए 2019 के लोकसभा से पहले कांग्रेस पार्टी के नेता भी वकील का चोला ओढ़कर श्री राम जन्मभूमि के मुद्दे पर भी यही कह रहे थे कि चुनाव आ रहा है तो इसको बाद में करिए। आज भ्रष्टाचार के मुद्दे पे चुनाव आने की बात पे कही तो कोर्ट साफ-साफ कह रहा है कि किसी भी प्रकार का राजनैतिक संदर्भ न्यायालय के समक्ष देना उचित नहीं है। इसके उपरांत कोर्ट कहता है court are concerned with the constitutional morality not the political morality. Court साफ कहता है कि ये जो आप तथाकथित अपनी नैतिकता राजनीति का बात करते हैं, इससे कोर्ट को कोई मतलब नहीं है, वो केवल हार्ड कोर फैक्ट्स के बारे में कहता है। अब आगे की बात और भी गंभीर है, जो कहते थे चवन्नी नहीं मिली। इस पॉइंट में माननीय न्यायालय कहता है this court holds that ED was able to place enough material statement of the approvers and their own candidate stating that was given to for Goa elections. It completes the chain regarding the money sent for Goa elections. यानी जब उनके स्वयं के प्रत्याशी ने यह बयान दिया है कि उसको इस इस प्रकार का धन इस इस स्रोत से प्राप्त हुआ है, तो यह प्रथम दृष्टया इस संदेह की पुष्टि करता है कि पैसा कहां से आया। जो कहते थे चवन्नी नहीं मिली, अब चवन्नी नहीं, वो करोड़ों का ट्रेल मिल रहा है। इसलिए हम ये बात साफ कहना चाहते हैं कि इंडिया अगेंस्ट करप्शन की अन्ना क्रांति से शुरू हुआ आंदोलन आज के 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 में तब्दील हो गया है, यानी केजरी करप्शन क्रांति में तब्दील हो गया है। एक दशक के अंदर इतना बड़ा पराभव संभवतः भारत की राजनीति में कभी देखने को नहीं मिला होगा। और इसी के साथ एक बात और साफ हो गई है कि ये तथाकथित इंडी गठबंधन के नेताओं ने उसी रामलीला मैदान में जहां इंडिया अगेंस्ट करप्शन की क्रांति हुई थी, वहां जिस करप्शन को लेकर रैली की थी, अब साफ हो गया कि केजरीवाल जी विगत 30-35 वर्षों से जेल के अंदर बाहर जाने का जो क्रम चल रहा था, वो तमाम नेता श्री लालू प्रसाद यादव जी से लेके शिबू सोरेन जी से लेके डीएमके के नेता करुणानिधि कनिमोझी ए राजा से लेके अन्यान्य नेताओं से रत्ती भर भी अलग नहीं हैं। न्यायिक दृष्टि से वो ठीक उतने ही दोषी हैं जितने नेताओं के साथ आज खड़े थे। तो आप सोचिए वो कहां से कहां खड़े हो गए। और उससे ज्यादा गंभीर बात यह है, आज आपने देखा कि तृणमूल कांग्रेस के सांसद जो कि पश्चिम बंगाल में हुई हिंसा को कवर फायर देने के लिए चुनाव आयोग के पास गए थे, तो उनको बचाने के लिए ये मौसेरे भाई आम आदमी पार्टी वाले उनको कवर फायर देने के लिए गए थे। अर्थात इन पार्टियों का चेहरा और चरित्र पूरी तरीके से उजागर हो गया है। जब यह साफ-साफ कहा जा सकता है कि आज जो कुछ हुआ है इसने भारत की राजनीति में जन सामान्य के लिए और भारत के प्रबुद्ध नागरिकों के लिए एक प्रश्न छोड़ा है कि कई बार ये नई राजनीति के प्रयोग का छलावरण लेकर जो लोग आते हैं उनकी अंदरूनी हकीकत क्या होती है, ये पूरी तरीके से आज साफ-साफ सबके सामने आ गया है। इंडिया अगेंस्ट करप्शन की अन्ना क्रांति से केजरी करप्शन क्रांति।
और कोई किसी का प्रश्न?
मेरा एक सवाल है, कृष्ण मोहन शर्मा डॉक्टर साहब, दिल्ली का गवर्नेंस 239 ए ए से होता है और उसमें क्लियर कट ये लिखा हुआ है कि when there is a policy paralysis और एडमिनिस्ट्रेटिव पैरालिसिस, वहाँ पे ये केंद्र की जिम्मेदारी बनती है कि उसको देखे। जब मुख्यमंत्री ऑलरेडी जेल में, मेरे ख्याल से 20-25 दिन से जेल में है, तो केंद्र सरकार किस बात का इंतजार?
पहले तो इसके दोनों उत्तर देता हूं, नैतिक और संवैधानिक। मेरे विचार से सवाल आज उनसे पूछा जाना चाहिए कि हाई कोर्ट के इस निर्णय के बाद भी कोई ये कहेगा कि जब फला फला क्लॉज के तहत एलजी पूछेंगे तब हम इस्तीफा देंगे। ये वो जो कहते थे आरोप लगते इस्तीफा दो, आज कहते हैं हाई कोर्ट से निर्णय के बाद भी इस्तीफा न दो। अब संवैधानिक उत्तर देता हूं। आपको पता है कि दिल्ली की विधानसभा इस देश की एक ऐसी विधानसभा है जो सतत सत्र में रहती है।
यानी साइन डाई होता ही नहीं है, जबकि वो मिलती साल में एक ही बार है बजट पास करने के लिए। क्यों? क्योंकि अगर साइन डाई कर देंगे, यानी सत्रावसान कर देंगे, तो उपराज्यपाल से नए सत्र को दोबारा प्रारंभ करने के लिए अनुमति लेनी पड़ेगी, तब राज्यपाल को बोलना होता। जब सत्र में चल रही है विधानसभा तो प्रथम दायित्व विधानसभा अध्यक्ष का बनता है, तदोपरांत राज्यपाल का। तो उनसे पूछिए, जैसे पार्लियामेंट सेशन में होती ना तो आप क्या कहते हैं कि भाई ऑर्डिनेंस नहीं आएगा because parliament in the session, तो the Delhi assembly is in perpetual session. तो भाई नैतिक भी सवाल आपसे है और संवैधानिक सवाल भी आपसे है। बचने की जितनी भी गुंजाइश करिए, बचने का कोई रास्ता आप दिखाई नहीं पड़ रहा
सर ऐसी जानकारी आ रही
एक मिनट भाई, तोसी मंडोला ये नहीं।
सर, सौरभ भारद्वाज पीसी कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि करोड़ों की बात की जा रही है लेकिन रिकवरी में एक रुपये भी हाथ नहीं आया, गवाहों पर दबाव बनाया जा रहा है, कह रहे हैं जो ईडी ने ईडी के सामने बोला है वही कोर्ट में बोलना है, तो प्रेशराइज किया जा रहा है इस पूरे मामले में।
तो बता दीजिए कहाँ छुपा के रखे।
है। देखिए, कोर्ट ने आज बहुत स्पष्ट कहा है कि जो बयान दिए गए हैं वो कोर्ट के सामने दिए गए बयान हैं, तो वो पूरी तरीके से वैलिड है। और पुनः मैं कह रहा हूं, यही सब तो बातें कहते थे। अभी जो मैंने आपको ऑब्जर्वेशन सुनाया उसमें क्या है कि उनका कहना है कि they are having enough evidence, यानी पर्याप्त साक्ष्य और मटेरियल मौजूद है इस बात पर विश्वास करने के लिए कि वो इन्वॉल्व थे। और कहां रखा है उस पर तो मैं कहना चाहूंगा यही तो पता लगाना है, क्योंकि मैं ऑन the मतलब एक दूसरे ढंग से कहूं, टीवी पर आकर यह कहा गया था ना कि केजरीवाल जी जेल में चले गए, उनका शरीर जेल में है पर आत्मा आप लोगों के साथ है। मुझे लगता है हो सकता वो आत्मा तो उस पैसे की रक्षा तो नहीं कर रही आसपास कहीं, जिसकी वजह से उस तक पहुंचना थोड़ा मुश्किल नजर आ रहा है।
Mohit Bhatt, Times Now.
Uh, Sudhanshu sir, the focus of Aam Aadmi Party's reply to your PC and what has happened in court is about that how witnesses were being harassed, though court has made strong observations on that. They are again saying that witnesses were forced to change their statement just to, uh, frame Arvind Kejriwal, and they are again attacking BJP.
I think with a clear cut indication in verbatim I have read in front of you, in which the court has categorically said two things. Number one, the statements were in front of the magistrate, so it was in front of the court. Number two, they were having enough evidence and they are having enough references to prove that Kejriwal ji was, you can say, pivotal in making the policy and getting the kickback. So I think, again, जिसे कहते हैं, मतलब इसको मैं जब तक निर्णय ना आ जाए तो मैं शब्दशः न लिया जाए, पर एक कहावत होती है, चोर चोरी से जाए हेरा फेरी से ना जाए। तो मुझे लगता है कि आम आदमी पार्टी को अब कम से कम इस निर्णय के बाद इस प्रकार के अनर्गल बयान देने से बाज आना चाहिए।
सुधांशु जी, हाई कोर्ट के निर्णय से आम आदमी पार्टी सहमत नहीं है और ऐसी जानकारी मिल रही है कि वो इस निर्णय को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देने के लिए जा रहे हैं। और एक सवाल साथ में लगता हुआ और पूछना चाहता हूं कि इस वर्डिक्ट आने से पहले ही सौरभ भारद्वाज ने कहा था कि हमें हाई कोर्ट से बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है, तो ऐसा उनका पूर्वानुमान, इस पर क्या कहना?
देखिए, इसीलिए कोर्ट ने बहुत साफ कहा है कि न्यायालय पर राजनीतिक टिप्पणियां मत करिए। और आपने सहमत की बात कही, इतनी बड़ी लानत मिलने के बाद आपको लगता है कि सहमत होने की जहमत वो उठा सकते थे? तो जो कुछ हो रहा है ये इनएविटेबल था, ये अवश्यंभावी था। परंतु आज मैं कहता हूं, अगर वही कोर्ट संजय सिंह को बेल देता है तो लोकतंत्र की विजय है, और वही कोर्ट केजरीवाल जी को दोषी मानता है तो लोकतंत्र समाप्त है। वही कोर्ट यदि इलेक्टोरल बॉन्ड पे वो निर्णय देता जो उनके अनुकूल लगता है तो लोकतंत्र की विजय है। वही कोर्ट अगर चंडीगढ़ पे वो निर्णय देता है जो वो उनको अच्छा लगता है तो लोकतंत्र की विजय है। वही कोर्ट राहुल गांधी की सदस्यता बहाल करता है तो लोकतंत्र की विजय है। और वही कोर्ट आपको दोषी सिद्ध करता है तो ये कहते हैं कि हमारा अनुमान ऐसा था। वैसे उनके अनुमानों पे क्या-क्या कहा जाए वो तो खैर अनुमान उनके तेरह साल से सुनते आ रहे, परंतु मुझे लगता है ये राजनीतिक क्षेत्र में नैतिक निर्लज्जता की पराकाष्ठा है। This is nothing but the height of hypocrisy in politics if this type of statement and such a selective comment on the various judgment of the court.
Himanshu Republic.
Sir, Paschim Bengal police ने दो एनआईए के अधिकारियों को तलब किया है क्योंकि उन पर यह आरोप है कि उन्होंने संपत्ति का हनन किया है।
दो मिनट प्रेस दो मिनट मात्र, एक दो मिनट।
जो मुख्य आरोपी था भूपति नगर ब्लास्ट में, उसके घर में जब वो छापेमारी कर।
देखिए, जो पश्चिम बंगाल में घटना है वो बहुत दुखद और गंभीर है। डायमंड हार्बर क्षेत्र में जिस प्रकार से हिंसा हुई है और जिस विषय का आपने उल्लेख किया है, बहुत गंभीर बात यह है कि उतने बड़े ब्लास्ट के आरोपियों में को जब गिरफ्तार करने के लिए एनआईए की टीम जाती है तो पहले ईडी पे हमला हो चुका होता है और अब एनआईए पे हमला होता है। यह संविधान बचाने के लिए है कि संविधान नष्ट करने के लिए है? उसके बाद मुख्यमंत्री किस प्रकार का बयान देती हैं कि साहब वो आधी रात में आए थे बगैर पुलिस को बताए हुए, जबकि मिदनापुर पुलिस के एसपी ने साफ कहा कि वो सवेरे आए थे, पुलिस को बता कर गए थे। दूसरा पॉइंट वो कहती है महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार हुआ, जबकि वहां पर वीडियो फुटेज अवेलेबल है कि उसके साथ महिला पुलिस थी। और उससे ज्यादा दुखद यह है, ये ममता जी की निर्ममता की पराकाष्ठा है कि वो कहती वो चॉकलेट बम था, जबकि उसमें जो शव के टुकड़े हैं वो कई सौ मीटर दूर तक मिले, जिसमें उनका एक कार्यकर्ता भी मारा गया है। बड़े दुख की बात यह है, अपराध और भ्रष्टाचार दोनों को संरक्षित करने में जो कुछ पश्चिम बंगाल में किया जा रहा है वो लोकतंत्र के लिए और संविधान के लिए सबसे बड़ा खतरा है। और वो सबसे बड़ा खतरा तृणमूल कांग्रेस की सरकार के अंडर में मैं कह सकता हूं कि जो परिस्थितियां हैं वो लालू प्रसाद यादव जी के शासनकाल के बिहार और समाजवादी पार्टी के शासनकाल के Uttar Pradesh से ज्यादा बुरी स्थितियां सुनियोजित और व्यवस्थित हिंसा के द्वारा पश्चिम बंगाल में हो रही हैं। उससे दुखद बात यह है कि जिस प्रकार से मुख्यमंत्री उनका बचाव कर रही हैं कि शाहजहां शेख का तो बचाव होता है और वहां तक तो ठीक था, अब बम धमाके वालों का भी बचाव हो रहा है। मुझे लगता है बंगाल के साथ, बंगाल की जनता के साथ, बंगाल की जनता के दर्द के साथ इससे ज्यादा दर्दनाक अन्याय नहीं हो सकता।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।